जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो क्या हाल चाल है बेटे आप लोगों के? आशा करते हैं सभी लोग मस्त और एकदम दमदार हो गए। तो बेटा जी, हम लोग कंपनी एक्ट 2013 CA Foundation Business Law पढ़ रहे थे, सीधी सी बात है। अच्छा, अभी तक सर क्या-क्या हम लोग पढ़ चुके हैं भाई? एक बार अगर हम रिवीजन की बात करें तो हमने आपको meaning of company, feature of company, फिर उसके बाद आपका क्या पढ़ाया था मैंने, याद है? लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेटिव बिल, लेकिन उससे पहले कॉर्पोरेटिव बिल क्या होता है वो बताया था, फिर लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेटिव बिल के बारे में समझाया था, फिर उसके बाद हम डिस्कस कर रहे थे टाइप ऑफ कंपनी के बारे में। टाइप ऑफ कंपनी में बहुत सारी कंपनियों को आप पढ़ चुके हैं, on the base of share, on the base of liability, है ना, on the base of listing पढ़ चुके हैं कि नहीं पढ़ चुके हैं? ठीक है, on the base of base of control, जो कि हम लोग लास्ट ऑफ लास्ट क्लास में ही पढ़ चुके थे, जिसमें होल्डिंग कंपनी क्या होती है, जिसमें आपकी एसोसिएटेड कंपनी क्या होती है। होल्डिंग कंपनी की कहानी क्या थी कि सर ऐसी कंपनी जो कि आपका किसी दूसरी कंपनी का मोर देन कितना परसेंट शेयर, बेटा जल्दी से याद कराओ मुझे, मोर देन कितना percent share, sir 50% of share क्या कर ले, होल्ड कर ले, वो आपकी क्या बन जाती है, आपकी होल्डिंग कंपनी बन जाती है। अच्छा, एसोसिएटेड की अगर हम बात करें तो एसोसिएटेड में यही जो परसेंटेज था आपका, ये आपका क्या हो जाता है, 20% हो जाता है। क्या हो जाता है आपका, 20% हो जाता है, राइट। चलिए फिर, अच्छा, लिस्टिंग कंपनी की अगर हम बात करें, on the base of capital की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमने दो कंपनी के बारे में बताया था। एक आपका क्या था, लिस्टिंग कंपनी थी, और दूसरी क्या थी आपकी, अनलिस्टिंग कंपनी। जैसे मैंने आपसे कहा था कि बच्चे अगर कोई भी कंपनी अपने शेयर्स को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में अगर रजिस्टर्ड करा ले रहा है, यानी उसके शेयर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो गए हैं, इट्स मीन वो कंपनी अब क्या बन गई है आपकी, लिस्टेड कंपनी बन गई है। और जिनके शेयर अभी तक लिस्ट नहीं हुए हैं या अंडर प्रोसेस में चल रहे हैं वो आपकी क्या कहलाएँगे, अनलिस्टेड कंपनी कहलाएँगे। सही बात है। तो ये सारी कंपनियाँ हम लोग ऑलरेडी क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। अब कुछ और कंपनियों के बारे में पढ़ने की बारी है जिन्हें हम अदर कंपनी के नाम से जानते हैं। अब इन अदर कंपनी में सबसे पहले कंपनी का नाम क्या आता है आपका, गवर्नमेंट कंपनी। दूसरा क्या आता है आपका, फॉरेनर कंपनी। तीसरा क्या होता है आपका, सेक्शन 8 कंपनी, या जिसे आप एनपीओ भी कहते हैं।
फिर उसके बाद अगला है आपका डोरमेंट कंपनी, निधि कंपनी, और फिर क्या है आपका पब्लिक फाइनेंस इंस्टीट्यूशनल, ठीक है बेटा। तो ये सारी आपकी अदर कंपनी है, इनको भी चलो जल्दी से हम लोग क्या कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं और जानने का प्रयास करते हैं कि सर इनमें क्या ऐसा डिफरेंस है जो अभी तक आपने public company, private company, associated company, holding company, आ, क्या कहते हैं आपका लिस्टेड कंपनी, अनलिस्टेड कंपनी, इनमें कुछ ना कुछ तो डिफरेंस है ही है, कुछ ना कुछ क्या है डिफरेंस है ही है। तो वो मेन बेसिकली डिफरेंस है क्या? तो बच्चे जब हम गवर्नमेंट कंपनी की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं आपकी गवर्नमेंट कंपनी की बात करते हैं, तो गवर्नमेंट कंपनी का मतलब क्या होता है? आज पैट में रिवीजन कराता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए कोई आपकी कंपनी है, कोई आपकी क्या है बच्चे, कंपनी है, और अगर हम गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट में दो गवर्नमेंट आपको देखने को मिलेगी, एक आपको सेंट्रल गवर्नमेंट देखने को मिलेगी और एक आपको क्या मिलेगी बच्चे, स्टेट गवर्नमेंट मिलेगी। किसी भी कंपनी का शेयर, किसी भी कंपनी का share more than, more than 51%, more than 51% central government ले ले या फिर स्टेट गवर्नमेंट ले ले, ठीक है, पहला केस, या फिर central government, central government plus state government दोनों मिलकर ले ले, ठीक है, या तो अकेले अकेले, अकेले अकेले मतलब पूरा का पूरा 51% शेयर किसने ले लिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने ले लिया, पूरा का पूरा 51% शेयर किसने ले लिया, स्टेट गवर्नमेंट ने ले लिया। तो उस कंडीशन में वो कंपनी कन्वर्ट हो जाएगी आपकी किसमें, गवर्नमेंट कंपनी में हो जाएगी। या फिर आप एक काम कर सकते हैं कि मान लीजिए 40% सेंट्रल गवर्नमेंट ने ले लिया और 11% किसी स्टेट गवर्नमेंट ने ले लिया, तो भी वो कंपनी क्या बन जाएगी आपकी, गवर्नमेंट कंपनी बन जाएगी। मतलब गवर्नमेंट के हिस्से में 51% पेड अप शेयर कैपिटल होना चाहिए, तब जाके वो कंपनी आपकी क्या कहलाएगी, गवर्नमेंटेड कंपनी कहलाएगी। बात क्लियर हो गई। तो किसी ने पूछा कि सर गवर्नमेंटेड कंपनी होती क्या है, तो आप सीधा आंसर क्या देंगे कि sir any company in which not less than 51% of paid up share capital held by the central government or by any state government or government or partly by the central government and partly by one or a more state government. बात क्लियर हो गई बच्चे। तो सीधी सी बात है, आपके स्टे-, अगर हम आपकी कंट्री की बात करें तो 28-29 स्टेट्स हैं, तो उनमें से कोई भी स्टेट 5% यूपी ने ले लिया, 10% दिल्ली ने ले लिया, 15% हरियाणा ने ले लिया, यानी अलग-अलग स्टेट भी अगर कुछ पार्ट्स ले ले रहे हैं, कुछ क्या ले ले रहे हैं, पार्ट्स ले ले रहे हैं और टोटल ओवरऑल मिलाकर 51% आ जा रहा है, तो वो कंपनी आपकी क्या कहलाएगी बाबू, गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगी। क्या कहलाएगी आपकी, गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगी। बात क्लियर हो गई। आगे क्या लिखा है, कहता है this section include as a company which is a subsidiary company of such as the government company. मान लीजिए अगर कोई होल्डिंग कंपनी है, मान लीजिए कोई क्या है आपकी होल्डिंग कंपनी, और वो होल्डिंग कंपनी आपकी गवर्नमेंटेड कंपनी है, तो वो कंपनी अगर किसी भी दूसरी कंपनी का शेयर बाय करेगी ना, किसी भी दूसरी कंपनी का शेयर क्या करेगी, बाय करेगी, तो वो होल्डिंग कंपनी अगर गवर्नमेंटेड है तो सब्सिडरी कंपनी भी ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, गवर्नमेंट में कन्वर्ट हो जाएगी। ऑटोमेटिक किसमें कन्वर्ट हो जाएगी आपकी, गवर्नमेंट में कम कन्वर्ट हो जाएगी। बात क्लियर हो गई। तो ये थी आपकी कौन सी कंपनी, गवर्नमेंट कंपनी। अब हम बात करते हैं आपकी फॉरेन कंपनी की बात करते हैं, यानी जिसे हम विदेशी कंपनी कहते हैं। देखो विदेशी कंपनी का मतलब क्या होता है भाई, विदेशी कंपनी का मतलब ये होता है कि जिसका रजिस्ट्रेशन, जिसका आपका क्या रजिस्ट्रेशन आउटसाइड ऑफ इंडिया हुआ हो, मतलब अपने इंडिया की बाउंड्री में नहीं हुआ हो। भाई हमारे देश में companylaw 2013 चलता है, लेकिन मान लीजिए कोई अमेरिका की कंपनी है तो वहाँ पे अमेरिका लॉ वाला चलता होगा, अमेरिका companylaw चलता होगा। जैसे हम लोग इंडियन companylaw कहते हैं, वो लोग भी कहते होंगे अमेरिकन companylaw. तो कोई भी कंपनी जिस जो कि किसी अन्य देश की कंपनी, जिस किसी अन्य देश की कंट्री में रजिस्टर्ड हो रखी हो और हमारे देश में आके अपना व्यवसाय क्या कर रही हो, चला रही हो, तो भाई सीधी सी बात है ऐसी कंपनियों को हम लोग क्या नाम देते हैं आपका, फॉरेन का नाम देते हैं। विदेशी कंपनी का हम लोग क्या देते हैं, नाम देते हैं। बात क्लियर हो गई। यानी foreign company it mean any company और any body corporate incorporated outside India which has a place of the business in India where there by itself or through as a agent physically or through electronically mode and conduct any business activity in India in any other manner. जैसे मान लीजिए सरकार अब जब टेंडर निकालती है, टेंडर निकालने का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए राम मंदिर बनवाना था, तो जब राम मंदिर बनवाना था तो सीधी सी बात है क्या भारत की कंपनी ही राम मंदिर बना सकती है? आंसर है नहीं। सरकार क्या करेगी, टेंडर इशू करेगी। अब सिर्फ भारत की कंपनी नहीं, जो अन्य देश की कंपनी है, जर्मनी की कंपनी हो गई, अमेरिका की कंपनी हो गई, चाइना की कंपनी हो गई, कनाडा की कंपनी हो गई, आपके रशिया की कंपनी हो गई, ये सब यहाँ पे अपना टेंडर देंगे। अब जो भी मान लीजिए सेलेक्ट हो गई हैं, जो कंपनी सेलेक्ट हो गई, मान लीजिए वो जर्मन की कंपनी है, तो अगर जर्मन की कंपनी है तो वो हमारे देश में आके अब आप काम करेगी कि नहीं करेगी अगर उसको टेंडर मिल गया है तो? तो ऐसा तो नहीं करेंगे कि चल भैया तू सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करा, अपना वहाँ का रजिस्ट्रेशन कैंसिल करके पहले हमारे यहाँ कर, ऐसा नहीं। हमारे यहाँ आपको भी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। आपको आरओसी के पास, आपको क्या करना पड़ेगा, आरओसी के पास जाके एक आ, क्या कहते हैं आपका, अरे नाम नहीं याद आ रहा है मुझे, एक डॉक्यूमेंट प्रूफ देना पड़ेगा कि सर हम इस प्रोजेक्ट के साथ क्या हुए हैं, जुड़े हैं, और ये प्रोजेक्ट जितने दिन का रहेगा उस दिन को आपको वहाँ पे क्या करना रहेगा, मेंशन करना रहेगा, और फिर आप हमारे देश में आके क्या करते रहेंगे, काम करते रहेंगे। लेकिन कहने का सीधा सीधा मतलब ये है कि आप हमारे कंपनी एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं हैं, तो आप सीधी सी बात है, हम आपको इंडियन कंपनी इंडियन कंपनी नहीं कहेंगे, बल्कि आपको हम क्या कहेंगे, फॉरेनर कंपनी कहेंगे। बात क्लियर हो गई भैया। अच्छा, यहाँ पर एक शब्द लिखा है, यहाँ पे एक शब्द क्या लिखा है, कहता है कि जो आप काम करेंगे, कहता है has the place, has a place of the business in India where by itself और थ्रू द एजेंट, यानी आप स्वयं आके काम काम करें। पहला चीज़ तो क्या, आप स्वयं आके काम करें या फिर आप अपने किसी एजेंट के माध्यम से काम कराएं, या फिर आप फिजिकली डील करें, या फिर आप कैसे डील करें, इलेक्ट्रॉनिकली डील करें। आप कोई भी किसी भी मोड में आप अपना बिजनेस रन कर सकते हैं, किसी भी मैनर में अपना बिजनेस क्या कर सकते हैं, रन कर सकते हैं। जैसे आप लोग जब कोई भी चार्जर खरीदते हैं या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट खरीदते हैं, तो अब तो मेड इन इंडिया दिखने लगा है आपको, लेकिन पहले क्या दिखता था, मेड इन चाइना दिखता था। अब ऐसा तो नहीं कि चाइना के लोग आके बेचेंगे, वो तो अपने किसी ना किसी एजेंट के, एजेंट मतलब किसी ना किसी दुकानदार को क्या करेंगे, थ्रू ही आप लोगों को तो सप्लाई कर रहे हैं ना। तो या तो आप स्वयं आके बेचिए या किसी एजेंट के द्वारा बेचिए, ठीक है, या फिर आप इलेक्ट्रॉनिकली मोड में डील करिए। अब कहोगे इलेक्ट्रॉनिकली मोड क्या है, एक बात बताओ, जो आप फेसबुक चलाते हो, इंस्टाग्राम चलाते हो, व्हाट्सएप चलाते हो, ये इंडियन कंपनी है या विदेशी कंपनी है? फॉरेनर कंपनी है ना। तो इलेक्ट्रॉनिकली डील कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? बहुत सारे ऐसे ऐप हैं जिसका ओरिजिन इंडिया नहीं है, लेकिन वो आपका क्या, आप उसे यूज़ कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? यूज़ कर रहे हो। जब पबजी बैन हुआ था तो लड़के वीपीएन यूज़ कर करके खेलते थे, वीपीएन यूज़ कर करके खेलते थे। तो हमारे इंडिया का तो नहीं है ना, दूसरे देश का है। तो ऐसी कंपनियों को फिर हम लोग क्या नाम देते हैं आपका, फॉरेनर कंपनी कहते हैं। बात समझ में आ गई भैया? चलिए फिर तो आपने गवर्नमेंटेड कंपनी के बारे में देख लिया और साथ ही साथ आपने किसके बारे में देख लिया, फॉरेनर कंपनी के बारे में आपने देख लिया। अब हम बारी अब हम बात करते हैं आपकी अगली कंपनी जिसका नाम है आपका सेक्शन 8 कंपनी। तो देखो, जब हम सेक्शन 8 कंपनी की बात करते हैं तो सेक्शन 8 का मतलब क्या होता है, देखो जरा ध्यान से।
भैया जब हम कंपनी की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं, कंपनी की बात करते हैं, तो कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है, कंपनी का जो क्या है ऑब्जेक्टिव है, बेसिकली दो भागों में क्लासिफाई होता है। कितने भागों में क्लासिफाई होता है? दो भागों में क्लासिफाई होता है। एक होता है आपका प्रॉफिट, एक होता है आपका क्या, profit making objective, profit making objective, और दूसरा क्या होता है आपका non profit making objective. Profit making objective और दूसरा क्या होता है आपका नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑब्जेक्टिव। जब हम नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं तो नॉन प्रॉफिट मेकिंग में ही आपका क्या आता है, सेक्शन 8 वाली कंपनियों को कवर किया जाता है। किसको कवर किया जाता है आपके सेक्शन 8 वाली कंपनियों को कवर किया जाता है। मतलब अभी तक आप जो पढ़ के आ रहे थे, holding, subsidiary, listing, unlisting, associated, public, private, one person, ये सारी की सारी आपकी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी थी। ये सारी की सारी आपकी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी थी। सर गवर्नमेंट कंपनी भी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी होती है, क्यों नहीं होती है? बिल्कुल होती है। गवर्नमेंट कंपनी भी आपकी क्या होती है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी होती है। और साथ ही साथ अगर आप देखोगे ना तो निधि कंपनी भी आपकी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी होती है। अगर आप बात करोगे अपने ये पब्लिक फाइनेंशियल वाली कंपनी की, तो ये भी आपकी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी होती है। यानी जब हम नॉन प्रॉफिट की बात करते हैं तो नॉन प्रॉफिट में आपको एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है और वो सेपरेट रजिस्ट्रेशन आपका कराया जाता है किस सेक्शन में, सेक्शन 8 में कराया जाता है, जिसे हम लोग कहते हैं कि सर अगर आप सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड हो गए हैं, अगर आप किस में रजिस्टर्ड हो गए हैं, सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड हो गए हैं, इसका मतलब है कि आप प्रॉफिट मेकिंग कंपनी नहीं है, बल्कि आप क्या हैं, नॉन प्रॉफिट मेकिंग कंपनी हैं। अब sir non profit making company में होता क्या क्या है? देखिए जो नॉन प्रॉफिट मेकिंग कंपनियां होती हैं वो सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। क्या प्रोवाइड करती हैं? सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। ये जो सर्विसेज होती हैं या तो फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, या तो क्या होती हैं आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, या फिर क्या होती हैं आपकी बहुत ही नॉमिनल चार्ज पे आपको दे दिया जाता है। आपको क्या दे दिया जाता है? बहुत ही नॉमिनल चार्ज पे आपको पे किया जाता है। या तो फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा या फिर क्या किया जाएगा, बहुत नॉमिनल चार्ज पे आपको वो सर्विसेज दी जाएंगी। ठीक है बेटा। अब देखिए जब हम जब हम सेक्शन 8 कंपनी की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए लिखा भी क्या है, कहता है कि formation of a company, formation of a company with the charitable objective, with the charitable objective, यानी जिसका उद्देश्य ही किसके लिए बना हो, चैरिटी करने के लिए हो। चैरिटी मतलब क्या? दान। इसका उद्देश्य ही किसके लिए बना हो? चैरिटी। चैरिटी मतलब दान। अब दान तो या तो आपको फ्री में दिया जाएगा या तो आपसे बहुत नॉमिनल चार्ज लिया जाएगा। नॉमिनल मतलब हर कोई अफोर्ड कर सके, हर कोई क्या कर सके, आपका अफोर्ड कर सके। आ, दिल्ली में एक जगह है, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है अभी। आप गौतम गंभीर का नाम सुने हो सभी लोग ना? सभी लोग सुने होंगे गौतम गंभीर का नाम। तो दिल्ली में जब वो सांसद हैं, अभी भी शायद सांसद हैं, तो उन्होंने कई ऐसे फूड इंस्टॉल इशू किए हैं जो कि आपको एक रुपये में खाना प्रोवाइड करते हैं। आप वहाँ पे एक रुपया दीजिए, कितना रुपया? एक रुपया, और बढ़िया खाना, रोटी सब्जी दाल पनीर की सब्जी। देखा है मैंने उनका डॉक्यूमेंट्री देखा है, आप भी देखिएगा। तो सोचिए अगर वही खाना खाने के लिए आप किसी भी नॉर्मल होटल में भी जाते हैं तो भी आपको तीस से चालीस रुपया देना पड़ता है। नॉर्मल किसी भी, अगर आप ठेले की दुकान पे भी खाते हैं तो भी आपको बीस से तीस रुपया देना पड़ता है। कहीं बड़े होटल में चले गए तो निन्यानवे रुपया थाली, दो सौ रुपया थाली, डेढ़ सौ रुपया थाली, है ना। लेकिन वो व्यक्ति अगर एक रुपये में खाना दे रहा है तो इसका मतलब ये है कि क्या वो जो उसने स्टार्टअप किया है वो चैरिटी के पर्पज़ से ही तो किया है। वो जो स्टार्टअप किया वो किसके पर्पज़ से किया है? चैरिटी के पर्पज़ से, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, कहता है कि section 8 of company act 2013 deal with the formation of the company which are formed through the promote, formed to promote the charitable objective of. पहला क्या लिखा है? commerce. दूसरा क्या लिखा है? आर्ट्स। तीसरा क्या लिखा है? साइंस। फिर क्या लिखा है? स्पोर्ट्स। फिर क्या लिखा है? फिर रिसर्च, फिर सोशल वेलफेयर, फिर religious, charity and protection of the environment. यानी जब हम चैरिटी की बात करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपकी कवर की जाएंगी। यानी ये जो सेक्शन 8 वाली कंपनी है इसका ऑब्जेक्टिव ही इनमें से कोई ना कोई एक होना चाहिए। एक से अधिक हो सकता है लेकिन कम से कम एक तो होना चाहिए, कम से कम एक तो होना चाहिए। पहला क्या था? commerce. दूसरा क्या था? आर्ट्स। फिर क्या है? साइंस। फिर क्या है? Sports, education, research, social welfare, religious, charity and protection of the environment. Protection of the क्या? एनवायरनमेंट। तो अगर आप इनमें से किसी एक ऑब्जेक्टिव को लेकर चल रहे हैं तो फिर आप सेक्शन 8 नाम की कंपनी में क्या करा लीजिए, अपने आप को रजिस्टर्ड करा लीजिए। सर इन्वायरमेंट की प्रोटेक्शन, अरे क्यों नहीं, जगह जगह पे पेड़ लगाना है। अगर नालियाँ मान लीजिए वो नदी गंदी है तो नदी गंदी है तो चलो उसको क्या किया जाए, साफ़ सफाई किया जाए, ठीक है। जगह जगह पे डस्टबिन का प्रबंध कराना है, अगर गंदगी है तो उस गंदगी को साफ़ करवाना है, तो यही तो आपका इन्वायरमेंटल ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है। यही आपका क्या इन्वायरमेंटल ऑब्जेक्टिव है। भाई पानी को इकट्ठा करना, जो बरसात का पानी होता है उसके लिए लोगों को जागरूक कराना कि भाई आप वेस्ट मत कराइए, इसको आप यूटिलाइज़ कर लीजिए, इसके लिए प्रोजेक्ट इशू कराना, तो ये आपका क्या है, प्रोटेक्शन ऑफ इन्वायरमेंट ही तो है। फिर कहता है रिलीजियस, रिलीजियंस आपका रिलीजियंस चैरिटी, तो रिलीजियंस चैरिटी क्या होती है? क्यों आपको याद नहीं है जब नवरात्र होता है, कौन वाला, ठंड वाला, तो नवरात्र के बाद दशहरा आता है और दशहरे के बाद दुर्गा पूजा लगता है, उसमें लोगों को भंडारा कराया जाता है कि नहीं कराया जाता है? कराया जाता है। अब आप गुरुद्वारा में चले जाइए, गुरुद्वारा में तो हर 24 घंटे आपका भंडारा चलता रहता है। अब दिल्ली के बंगला साहब में चले जाइए, वहाँ तो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन भंडारा चलता रहता है। तो ये रिलीजियस प्रोटेक्शन ही तो है। वहाँ पे ये नहीं देखा जाएगा कि आप हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, सरदार हैं, क्या हैं, कुछ नहीं। आपको भूख लगी आप जाइए वहाँ पे खाना खाइए, ठीक है। आपको समय समय पे सुविधाएं दी जाती हैं, समय समय पे क्या दी जाती हैं, सुविधाएं दी जाती हैं। अगर आप कांग्रेस का एक अभी जो मैनिफेस्टो जारी हुआ है 2024 के इलेक्शन के लिए, तो वहाँ पे कांग्रेस ने एक साफ साफ बात लिखी है, क्या, कि जो अल्पसंख्यक हैं उनको रहने की, खाने की, अपने हिसाब से वस्त्र पहनने की आज़ादी दी जाएगी। क्या देश में आज़ादी नहीं है? आज़ादी है, लेकिन वो बार बार एक ही चीज़ को इंडिकेट करते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे मान लीजिए आप लोग स्कूल में हैं, तो स्कूल के लिए ड्रेस कोड अलाउ है कि नहीं अलाउ है? ड्रेस कोड अलाउ है। तो अगर हम कर्नाटका की बात करें, केरल की बात करें, तमिलनाडु की बात करें, तो वहाँ पे आपने भी देखा होगा बीच में बहुत बवाल हो गया था ये हिजाब को लेकर। हिजाब पहन पहन के बच्चियाँ स्कूल में चली जाती थी। तो अगर उनको आप हिजाब पहनने को अलाउ कर रहे हो तो कल को तो हिंदू बच्चियाँ भी कहेंगी ना कि सर हम अपने हिसाब से कपड़ा पहन के आएंगे, हम अपने हिसाब से क्या पहन के आएंगे, कपड़ा पहन के आएंगे। तो अब आप ये कहोगे कि सर इसमें क्या गलत है, इसमें क्या गलत है? अभी मान लो कोई क्रिश्चियन कम्युनिटी आ जाए उसमें, तो क्रिश्चियन कम्युनिटी मेरे ख्याल से वेस्टर्न कल्चर को ज़्यादा फॉलो करती है, तो वो वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करने लगे, हिंदू कम्युनिटी अपना कल्चर फॉलो करने लगे, मुस्लिम कम्युनिटी अपना कल्चर फॉलो करने लगे, पढ़ाई नहीं होगी फिर, फिर पढ़ाई नहीं होगी, फिर कलाकारी होगी भैया। इसीलिए ड्रेस कोड को लागू किया गया है। सोचिए देश में ड्रेस कोड लागू करना पड़ा। हम बचपन से तो यही करते थे भाई, हम तो स्कूल जाते थे तो ड्रेस कोड, ड्रेस जो होता था वही पहन के जाते थे। अच्छा, ड्रेस कोड होना भी ज़रूरी है।
इससे जैसे मान लीजिए एक क्लास में कोई अमीर बच्चा है और एक कोई गरीब बच्चा है, ठीक है। अब अमीर बच्चे को आपने अलाउ कर दिया कि भैया जौन मन का है तौन पहिर के आवा, ठीक है। अब वो चार हज़ार का जूता पहन के आ रहा है, तीन हज़ार का बुशर्ट पहन के आ रहा है, चार हज़ार का शर्ट पहन के आ रहा है, दस हज़ार की घड़ी पहन के आ रहा है। तो भाई सीधी सी बात है, उसके साथ बैठा वो बच्चा जिसके फादर के पास अभी इतनी सुविधा नहीं है, तो क्या वो बचपन से ही डिमोटिवेट होना शुरू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? इसीलिए ड्रेस कोड लागू किया गया कि सब एक ड्रेस में रहें, आप चाहे अमीर हो या चाहे गरीब हो, सबका ड्रेस कोड क्या रहेगा, एक रहेगा, ठीक है। आप आफ्टर द स्कूल जो पहनना है वो पहनो ना, मना कौन कर रहा है? एक बात बताओ, कोई मना करा है कि आप चाहे जो पहनो? अभी देखो एक देवी जी हैं, वो बोरा वाला कपड़ा पहन लेती हैं, ठीक है, वो जो चिप्स वाला पैकेट होता है उसका कपड़ा पहन लेती हैं ना, क्या नाम है, बर्फी, अच्छा उर्फी, हाँ उर्फी जावेद, ठीक है। तो देवी जी हैं, देख लीजिए। तो है, है भाई, सीधी सी बात। अब देखो है मुस्लिम, देखो ध्यान से सुनिए, अब यहाँ पे आप थोड़ी सी सोच को समझिए। एक, एक परिवार जो कहते, एक मौलाना साहब हैं जो कहते हैं ना हिजाब को फॉलो करिए, ठीक है, और वही स्टैंड उर्फी जावेद को लेकर वो चेंज कर देते हैं। खैर उस पर कोई टीका टिप्पणी नहीं है, आप खुद समझदार हैं, ठीक है, कि देश में क्या चल रहा है, मैं इस पर क्या बोलूँ। चलिए फिलहाल आइए देखिए, तो रिलीजियंस, फिर सोशल वेलफेयर। सोशल वेलफेयर आपने देखा होगा, ब्लड समय समय पे ब्लड कैंप लग जाता है, लगता है कि नहीं लगता है? लग जाता है ब्लड कैंप। एजुकेशन, एजुकेशन में आपने देखा होगा स्कूल आते हैं आपके, आप लोग, आप लोग कौन से स्कूल से पढ़े थे, गवर्नमेंटेड या सर वो वाले? गवर्नमेंट वाले में गवर्नमेंट की फ़ीस देखो कितनी सस्ती है, प्राइवेट की फ़ीस की देखो कितनी सस्ती महंगी है, ठीक है। नहीं, प्राइवेट वालों की ज़्यादा सस्ती है, दस हज़ार रुपया पंद्रह हज़ार रुपया एडमिशन, फीस तीन हज़ार चार हज़ार। अरे वो सस्ती है भाई, सस्ती है देखा जाए तो। <laughs> अभी कल ही बात मैं कर रहा था, एक बच्चा है हमारे एक शहर में, एक स्कूल है जीडी गोइंका, जीडी गोइंका। मैंने कहा भैया एडमिशन कराए हो? कह रहा हाँ सर। मैंने कहा कितना लगा? कह रहा है सर पंद्रह हज़ार एडमिशन लगा है और चार हज़ार पाँच हज़ार रुपया महीने की फ़ीस है। उसी के जस्ट बगल एक बच्चा बैठा था जिसका न, जो कि केवी में पढ़ रहा था। कहाँ पढ़ रहा था? केंद्रीय विद्यालय में। मैंने कहा तुमने भी एडमिशन कराया? हाँ सर कराया। कितना एडमिशन फीस लगा? कह रहा है सर कुछ नहीं। मैंने कहा अच्छा महीने की फ़ीस बताओ। कह रहा है सर छत्तीस सौ रुपया तीन महीने का। छत्तीस सौ रुपया कितने महीने का? तीन महीने का।
तो एक कितना हो गया, बारह सौ हो गया ना। लेकिन जब आप कंपेयर करोगे तो आपको पता चल जाएगा ना कि सस्ता कौन है और महंगा कौन है। ठीक है बेटा, खैर आइए देखेंगे। अब आप कहोगे कि सर महंगा है तो सुविधा भी ज़्यादा है। भैया तुम पढ़ने जा रहे हो कि सुविधा लेने जा रहे हो? सवाल बताओ, पढ़ने जा रहे हो कि सुविधा लेने जा रहे हो? <laughs> चलिए आइए देखिए, आगे देखेंगे तो देखिए क्या लिखा है। कहता है such company intention to apply in profit. कहता है कि जो कंपनी के पास प्रॉफिट होता है, जो कंपनी के पास क्या होता, होता है बच्चे, प्रॉफिट होता है, वो प्रॉफिट कंपनी अपने ऑब्जेक्टिव को प्रमोट करने में ही लगा देती है। अपने ऑब्जेक्टिव को क्या करने में, प्रमोट करने में ही लगा देती है। जैसे आपने आईपीएल का एक कंप-, एक टीम का नाम सुना होगा, मुंबई इंडियन। तो मुंबई इंडियन एजुकेशन सेक्टर में भी बच्चों को फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड करती है। फ्री में क्या प्रोवाइड करती है? एजुकेशन प्रोवाइड करती है। साथ ही साथ कल्चरल एक्टिविटी में वो प्रमोशन करती है। कल्चरल एक्टिविटी के साथ साथ जब कोई किसी भी स्टेट में सूखा उखा पड़ता है तो वहाँ के लोगों के लिए पानी का प्रबंध भी कराती है। तो इस तरीके से मेन कंपनी से प्रॉफिट उठा के ऑटोमेटिक प्रॉफिट को ट्रांसफ़र कर रही है ना, for the social welfare, for the क्या, सोशल वेलफेयर। तो सीधी सी बात है, जिस भी कंपनी के नाम से वो ट्रांसफ़र कर रही है वो कंपनी आपकी कहाँ पे रजिस्टर्ड कराई जाएगी? सेक्शन 8 में कराई जाएगी रजिस्टर्ड। कहाँ रजिस्टर्ड कराई जाएगी? सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड कराई जाएगी। ठीक है बेटा। साथ ही साथ जैसे मैंने कहा कि प्रॉफिट रहेगा, प्रॉफिट को सोशल वेलफेयर में इन्वेस्ट करना है, मतलब अपने ऑब्जेक्टिव को लेकर प्रमोट करना है। देखिए जो प्रॉफिट मेकिंग कंपनियां होती थी वो क्या करती थी, प्रॉफिट आता था शेयर, शेयर्स को दे देती थी, शेयर होल्डर को दे देती थी, है ना भाई। जो नॉर्मल कंपनियां थी आपकी, मतलब जो प्रॉफिट मेकिंग कंपनियां थी, उनके पास जब प्रॉफिट होता था तो वो क्या करती थी, उसको डिविडेंड के रूप में दे देती थी, बांट देती थी अपने शेयर होल्डर को। लेकिन ऐसी कंपनियां जो कि सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड हैं वो कभी भी अपने शेयर्स को डिविडेंड के रूप में अपने मेंबर को नहीं बांटेंगी, क्योंकि आप तो प्रॉफिट मेकिंग है ही नहीं ना। तो जब आप प्रॉफिट मेकिंग है ही नहीं तो फिर आप प्रॉफिट को बांट कैसे रहे हो, ये भी तो देखो आप। जैसे लिखा क्या है, कहता है forbidding the payment of any dividend to its member, यानी मेंबर को कोई भी डिविडेंड नहीं दिया जाएगा। ठीक है बेटा। अच्छा, बीसीसीआई का नाम सुना है आपने? बीसीसीआई, अरे भैया जो क्रिकेट अपने इंडिया का है, बताओ प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है नॉन प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है? नॉन प्रॉफिट है, अलग बात है, सबसे ज़्यादा पैसा है। अच्छा, आईसीएआई का नाम सुना है?
प्रॉफिट है या नॉन प्रॉफिट है? नॉन प्रॉफिट है। क्या है आपका? नॉन प्रॉफिट है। ठीक है, ठीक है। देखिए इसमें लिखा है एफ आई सी सी आई, फिर A S, A S S O C H A N, national sports club of India, C I I. ये सारी कंपनियां हैं जो कि आपकी सेक्शन 8 में क्या है, आपकी रजिस्टर्ड हैं। इनके बारे में आप गूगल पे सर्च करके पढ़िएगा एक बार, ठीक है। अच्छा, power of central government to issue the licence. देखिए एक चीज़ जानिए, जैसे अभी तक आप नॉर्मल कंपनी के बारे में बात कर रहे थे तो आप क्या कर रहे थे कि जाके आरओसी के पास रजिस्ट्रेशन करा ले रहे थे तो आप कंपनी बन जा रहे थे। लेकिन सेक्शन 8 में अगर आपको रजिस्ट्रेशन कराना है तो सबसे पहले आपको किसके पास जाना पड़ेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही लाइसेंस देने का राइट है। सेक्शन 8 में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही क्या है, लाइसेंस देने का राइट है। बात क्लियर हो गई। लिखा क्या है कि power of central government to issue the licence. Section 8 allow the central government to registered such person or association of a person as a company with limited liability without the addition of the word limited or a private limited to its name by issuing the license on such condition as deem fit it. मतलब क्या है, अभी तक आपको मैंने बताया था कि अगर आप पब्लिक कंपनी है तो आप अपने सब नाम के पीछे लिमिटेड शब्द का इस्तेमाल करेंगे, है ना। और अगर आप प्राइवेट कंपनी है तो आप किसका शब्द का इस्तेमाल करेंगे, किसका, प्राइवेट लिमिटेड। लेकिन अगर आप सेक्शन 8 में हैं, अगर आप क्या हैं, किसमें हैं बच्चे, सेक्शन 8 में हैं, तो आपको लिमिटेड और प्राइवेट लिमिटेड शब्द लगाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, कोई भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। कहता है the registrar shall on the application registrar such a person और association of the person as a company under this section. यानी आप रजिस्ट्रार के पास जाइए, आप किसके पास जाइए, रजिस्ट्रार के पास जाइए और उनको बोलिए कि सर हम सेक्शन 8 में रजिस्टर होना चाहते हैं। सेक्शन 8 में क्या होना चाहते हैं, रजिस्टर होना चाहते हैं। तो कहेंगे ठीक है, फॉर्म लीजिए और क्या करिए, आप अपना भरिए। और फिर उसके बाद on registration of the company shall enjoy the same privilege and obligation as the limited company. यानी जैसे ही आप रजिस्टर्ड हो जाते हैं सेक्शन 8 में, तो जो लिमिटेड कंपनी की प्रिविलेज थी, जो लिमिटेड कंपनी के राइट्स थे, जो लिमिटेड कंपनी के फीचर्स थे, याद है याद है लिमिटेड कंपनी के feature, separate legal identity, common seal, याद है, आर्टिफिशियल, याद है। तो ये सारे राइट्स सारे फीचर आपको मिलेंगे, सारे राइट्स सारे फीचर आपको क्या होंगे, मिलेंगे। जो जैसा था वो सब आपका रहेगा, बस आपका ऑब्जेक्टिव ही चेंज रहेगा, बाकी सब सेम रहेगा। ठीक है बेटा, बात क्लियर हो गई। फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या कहता है आपका, कहता है रिवोकेशन ऑफ लाइसेंस। अभी तक आप क्या पढ़ रहे थे कि सर लाइसेंस कैसे मिलेगा, तो आपको सबसे पहले किसके पास जाना पड़ेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाना पड़ेगा, फिर रजिस्ट्रार के पास जाना पड़ेगा, और रजिस्ट्रार उसको फिर क्या करेगा, एक्सेप्ट करके आपको सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड कर देगा। लेकिन सर मान लीजिए हमने लाइसेंस ले लिया, लाइसेंस क्या कर लिया, ले लिया, क्या हमारा लाइसेंस हमसे छीना भी जा सकता है? बिल्कुल छीना जा सकता है। अगर आपने जो ऑब्जेक्टिव आप स्टार्ट किए थे, जिस ऑब्जेक्टिव से आपने अपना बिजनेस स्टार्ट किया था, उस ऑब्जेक्टिव को आप क्या करो, भूल जाओ, उसके अलावा आप काम करने लगो, वायलेट कर दो आप, तो ऑटोमेटिक आपका जो लाइसेंस आपको मिला है सेंट्रल गवर्नमेंट उसको क्या कर लेगी, रिवोक कर लेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट उसको क्या करेगी, रिवोक कर लेगी। क्या लिखा है, the central government may be order revoke the licence of the contravene of any company, may be order revoke the licence of the contravene of the any company where the company requirement or a condition of this section. यानी जो इस सेक्शन में आपने अभी पढ़ा कि सर commerce को प्रमोट करेंगे, आर्ट्स को प्रमोट करेंगे, साइंस को प्रमोट करेंगे, स्पोर्ट्स को प्रमोट करेंगे, रिलीजियंस को प्रमोट करेंगे, तो जिसके लिए आप आए थे वो काम आप ना करो। सरकार ने बहुत सारे आपके एनजीओ को सरकार ने बैन कर दिया। आपने एक नाम सुना होगा पीएफआई का, केरल में बहुत ज़्यादा एक्टिव है, ठीक है। आपने नाम सुना होगा, ये देखा होगा आप लोगों ने कि ब-, सरकार ने बहुत सारे मदरसों को बंद कर दिया था, बहुत सारे मदरसों को बंद कर दिया था। क्यों बंद कर दिया था? देखिए, सरकार ने कहा कि हम जो पैसा आपको देंगे वो सिर्फ रजिस्टर्ड मदर-, मदरसों को देंगे, मतलब अगर आप नॉन रजिस्टर, रजिस्टर्ड हैं तो आपको पैसा नहीं दिया जाएगा। बंद करने का मतलब ये नहीं है कि सरकार ने वहाँ पे ताला मार दिया। बंद करने का ये मतलब है कि जो सर फंडिंग दे रही थी, देखो रजिस्टर और अनरजिस्टर्ड, सरकार दोनों मदरसों, मदरसों को फंडिंग दे रही थी, तो सरकार ने सिंपल किया कि हम सिर्फ रजिस्टर्ड मदरसों को ही क्या इशू करेंगे, फंडिंग इशू करेंगे, मतलब अनरजिस्टर्ड म-, मदरसों को कोई भी फंडिंग नहीं दी जाएगी।
ठीक है, होते ही नहीं है। जो रजिस्टर्ड होते हैं वो सेक्शन एट वाले हो जाते हैं, और जो होते नहीं हैं वो कहाँ से होंगे भाई? जो रजिस्टर्ड मदरसे हैं वो अपना कहीं ना कहीं सेक्शन एट में जाके रजिस्ट्रेशन कराए होंगे ना, जैसे गुरुकुल है तो सेक्शन एट में जाके रजिस्टर कराया होगा। ये भी तो आप समझो, तभी तो सरकार उनको पैसा दे रही है, तभी तो सरकार उनको प्रमोट कर रही है। ये भी तो आप देखो भाई, सरकार सरकार का सीधा स्टैंड है। उसने, सरकार ने कहा कि अगर हम आपको पैसा दे रहे हैं तो सिर्फ आप अपने दीन धर्म वाली किताबें मत पढ़िए, सिर्फ अपनी दीन धर्म वाली किताबें मत पढ़ाइए, आप साइंस की किताबों को भी पढ़वाइए, आप कंप्यूटर की किताबों को भी पढ़वाइए, आप हिंदी की किताबों को भी पढ़वाइए। कारण क्या है कि अगर आपको सिर्फ हम आपके धर्म की किताबें पढ़ाएंगे तो आप तो टेक्नोलॉजी से दूर हो जाएंगे ना। और आजकल का जो समय है वो टेक्नोलॉजी को प्रमोट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये बताइए। आजकल का जो समय है वो टेक्नोलॉजी को प्रमोट कर रहा है। हर व्यक्ति को अपने धर्म की इज्जत करने का अधिकार है, अपने धर्म को फॉलो करने का अधिकार है, लेकिन देश के साथ कंधे से कंधा मिलाने का भी तो आपको चाहिए, अधिकार चाहिए कि नहीं चाहिए? अगर आपको हम वही पुराना कल्चर फॉलो कराते रहेंगे तो क्या आप आगे अपनी लाइफ को स्टैंड बना पाएंगे? आप नहीं बना पाएंगे। आपको एक बात बताइए, आज के समय में हर बच्चे को कंप्यूटर सीखना चाहिए कि नहीं सीखना चाहिए? सीखना चाहिए। अब आपको मैं कंप्यूटर सीखने ही ना दूं शुरू से लेकर चौबीस साल तक, और पच्चीसवें साल अगर आपकी नौकरी लगे तो उसमें कहा जाए चलो भैया कंप्यूटर सीखो, दिक्कत होगी कि नहीं होगी? बहुत दिक्कत होगी। तो इसीलिए सरकार ने कहा कि भैया आप ये सारी चीज़ें भी करिए अगर आप हमसे पैसा लेना चाहते हैं तो, अदरवाइज नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, हम आपको कोई पैसा नहीं देंगे। ठीक है। Subject to which a license is issue और where the affair of the company are conduct the fraudulently और violating the objective of the company. यानी हम आपके लाइसेंस को क्या करेंगे, रिवोक करेंगे। कब? जब आपने कोई फ्रॉड कर दिया। जब आपने क्या कर दिया, फ्रॉड कर दिया, मतलब आप सरकार से पैसा ले रहे हो और सरकार से पैसा मान लीजिए आपने पेड़ लगाने के लिए लिया, और पेड़ लगाने के लिए मान लीजिए आपने पाँच हज़ार पेड़ लगाने का वादा किया, अब आप सिर्फ पाँच सौ पेड़ लगाए हो, आपने पैसा कितने का लिया था? पाँच हज़ार का। अब आप पेड़ कितना लगाए हो और बाकी पैसा कहाँ है सर? सर खा गए। बाकी पैसा कहाँ है? खा गए। तो ठीक है, सरकार ने जो लाइसेंस दिया है वो लाइसेंस भी सरकार क्या करेगी, कैंसिल। अब अगली बार आपको, अब आपको अगली बार काम नहीं मिलेगा, आप किसी और को मिलेगा। आपने फ्रॉड कर दिया या आपने जो कोई टर्म्स और कंडीशन था उसको आपने वॉयलेट कर दिया। फ्रॉड और वॉयलेशन एक ही होता है, फ्रॉड और वायलेशन क्या होता है, एक ही होता है। ठीक है, तो उस केस में साथ ही साथ आपने कुछ ऐसा कर दिया जिससे पब्लिक डिस्टर्ब हो गई, यानी पब्लिक इंटरेस्ट पूरी तरीके से क्या हो गया, खत्म हो गया। अब पब्लिक इंटरेस्ट कैसे? जैसे मान लीजिए आपने देखा होगा कि जब रोड बनती है या जब रोड के किनारे काम होता है तो कुछ जगहों पे गड्ढा वड्ढा खोद के वैसे छोड़ दिया जाता है। अच्छा, ईमानदारी से बताओ, क्या अगर उस गड्ढे की वजह से किसी का एक्सीडेंट हो जाए तो फिर कंपनसेशन कौन देगा? सरकार देगी या वो कंपनी देगी जिसने ये कार्य किया है? कौन कौन देगा? सरकार देगी या वो कंपनी देगी जिसकी वजह से ये एक्सीडेंट हुआ है? देखो, लोग तो सरकारें को बोलेंगे ना, लेकिन कंपनसेशन कौन देगा आपका? कंपनी देगी। आप रोड बनवा रहे हो लेकिन रोड में आपने घटिया क्वालिटी का सामान मिला दिया। आप रोड बनाए लेकिन आपने क्या कर दिया, घटिया क्वालिटी का सामान आपने बनाया। आप एजुकेशन प्रमोट तो कर रहे हो, लेकिन आप ऐसा एजुकेशन प्रमोट कर रहे हो जिसका ना तो सर है जिसका ना तो पैर है। तो एक तरीके से आप बच्चों को गलत डिमोटिवेट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? बच्चों को गलत ही तो पढ़ा रहे हो। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अब मैं आपको कुछ भी पढ़ाने लगा कंपनी एक्ट के नाम पे, जब आप कभी नहीं पढ़े होगे तो जो मैं पढ़ाऊंगा वही तो आप पढ़ोगे। यही चीज़ तो समझो आप। तो अगर आपने कोई ऐसा कार्य किया जिससे पब्लिक इंटरेस्ट इफेक्ट कर रहा है, पब्लिक इंटरेस्ट क्या कर रहा है, इफेक्ट कर रहा है, तो उस केस में आपके रजिस्ट्रेशन को क्या कर लिया जाएगा, रिवोक कर लिया जाएगा। आपके रजिस्ट्रेशन को क्या करेगा, रिवोक कर दिया जाएगा, मतलब कैंसिल कर दिया जाएगा। And shall put limited और private limited against the company name in the registrar. मतलब अभी तक आप जो लिमिटेड और अनलिमिटेड से बच रहे थे, जैसे ही रिवोकेशन हो जाएगी वैसे ही फिर आपके नाम के पीछे लिमिटेड और अनलिमिटेड नाम का ये जो शब्द है ये क्या हो जाएगा, लग जाएगा। फिर कहता है but before such revocation central government must given in a written notice of the intention to revoke the licence and opportunity to heard in the matter. यानी सरकार डायरेक्ट आपके लाइसेंस को कैंसिल नहीं करेगी, सरकार डायरेक्ट आपके लाइसेंस को कैंसिल नहीं करेगी, बल्कि आपको मौका देगी। और मौका क्या देगी, जैसे आपने देखा होगा जब अरविंद केजरीवाल को जेल में भेजा गया तो उससे पहले उनको छः या सात नोटिस दी गई थी, छः या सात नोटिस दी गई थी कि सर आओ, प्रेजेंट हो जाओ, आओ हमारे सवालों का जवाब दे दो। आप आओगे ठीक है, आप चले भी जाओगे, अगर मान लो सर अरविंद केजरीवाल पहले ही समन पे पहुंच जाते तो क्या उनको तुरंत गिरफ्तार कर लिया जाता? उनको गिरफ्तार नहीं किया जाता, उनको उनकी बातों को रखने का क्या दिया जाता? मौका दिया जाता। मौका अभी भी मिल रहा होगा, ऐसा नहीं कि मौका नहीं मिल रहा होगा, मौका अभी भी मिल रहा होगा। लेकिन आप स्वयं सोचो, जैसे मान लीजिए आपने किसी को एक हज़ार रुपया उधार दिया, ठीक है, कितने का दिया? एक हज़ार ही खाली दिया है। अब उसने कहा, अब आपने उसको एक बार फ़ोन करके कहा कि भैया पैसा दे दो, भैया पैसा दे दो। अब उसने कहा हाँ ठीक है दे देंगे। अब आप उसको बार बार फ़ोन कर रहे हो, वो आपका बार बार फ़ोन कट कर दे रहा है, बार बार फ़ोन कर रहे हो, बार बार फ़ोन क्या कर दे रहा है? कट कर दे रहा है। एक सिचुएशन तो ये, एक दूसरी सिचुएशन, आपने फ़ोन किया, उसने बात किया, और बात करने के बाद उसने कहा कि भैया आप कुछ दिन का और समय दे दीजिए, हम आपको पैसा दे देंगे। पहली सिचुएशन में आपको गुस्सा आएगा कि दूसरी सिचुएशन में आपको गुस्सा आएगा? पहली में ज़्यादा गुस्सा आएगा। कहोगे है साला, एक तो पैसा नहीं दिए रहा है, ऊपर से फ़ोन काट रहा है। और दूसरी सिचुएशन में आप क्या कहोगे, अच्छा ठीक है चलो कोई नहीं। गुस्सा उसमें भी आएगा, लेकिन उतना गुस्सा नहीं आएगा जितना पहली सिचुएशन में आएगा। तो इसका मतलब ये है कि सरकार आपका लाइसेंस कैंसिल करना चाहती है, वो रेडी है आपका लाइसेंस कर, कैंसिल करने के लिए, लेकिन आपको वो मौका देगी अपने आप को डिफेंड करने का। हो सकता है, देखो सरकार हर बार सही नहीं होती, सरकार हर बार सही नहीं होती, तो अगर सरकार गलत है अपने इस रिवोकेशन पे और आप सही हैं तो आप डिफेंड करिए। आप क्या करिए, डिफेंड करिए। आप उस मौके का क्या करिए, इस्तेमाल करिए। जैसे मान लीजिए मैं आपकी कॉपी चेक कर रहा हूं, मैंने कोई आंसर गलत कर दिया, तो गलत करने का मतलब अब क्या है कि अब वो आंसर गलत है? नहीं भैया, आप लाकर दिखाओ, सर ये देखो आपने यही पढ़ाया था, देखो ये सही है, तो मुझे उसे क्या करना पड़ेगा, सही करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? इसीलिए लिखा है, कहता है कि जब आपका रिवोकेशन होता है तो उस रिवोकेशन से पहले सरकार आपको क्या देती है, मौका देती है कि सर आइए अपने प्रॉब्लम को क्या करिए, रिजॉल्व करिए। और अगर आप सही हैं तो ये रिवोकेशन कैंसिल हो जाएगा, और अगर आप गलत हैं तो फिर ये रिवोकेशन होगा ही होगा। अब सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्डर क्या देती है, कहता है कि where licence is a revoked then the central government may in the public interest order of the company registrar under this section should be amalgamate with the other company registered under this section having the similar, similar objective to form a single company in, uh, which such constitution, property, power, right, interest, authority and privilege and with such liability, duty, obligation as may be specified in the order or the company company be wind up. अगर सरकार आपके लाइसेंस को रिवोक कर रही है, अगर सरकार आपके लाइसेंस को क्या कर रही है, रिवोक कर रही है, मतलब अब आप ये कंपनी नहीं चला सकते, अब आप ये कंपनी क्या कर सकते हैं, नहीं चला सकते, तो उस केस में सरकार आपकी कंपनी को किसी दूसरी कंपनी के साथ क्या कर सकती है, मर्ज कर सकती है, अमलगमेट कर सकती है। अब यहाँ पर एक शब्द आपको देखने को मिल रहा होगा कि सर ये अमलगमेशन या अमलगेटेड क्या है, मतलब क्या है कि जैसे पहले ए और बी अलग कंपनी चलती थी, सी और डी अलग कंपनी चलती थी, इस कंपनी ने कुछ ऐसा कार्य किया जिसकी वजह से सरकार ने इसका सेक्शन 8 का लाइसेंस क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया। तो सेक्शन 8 का लाइसेंस कर दिया कैंसिल, तो अब इसकी जो एसेट्स है या इसकी जो क्या है लाइबिलिटी है, अब सरकार चाहे तो इस एसेट्स और लाइबिलिटी को किसको मर्ज किसको दे सकती है, इसी के सिमिलर किसी दूसरी कंपनी को, इसी के सिमिलर किसी दूसरी कंपनी को क्या कर सकती है सरकार, ट्रांसफर कर सकती है। सर इससे होगा क्या? इससे फायदा ये होगा कि जो लाइबिलिटी है वो प्रोटेक्ट हो जाएगी, जो लाइबिलिटी है वो क्या हो जाएगी आपकी, प्रोटेक्ट हो जाएगी। जो उस कंपनी में काम करने वाले वर्कर हैं उनकी जॉब नहीं जाएगी, जो उस कंपनी में काम करने वाले वर्कर हैं उनकी क्या नहीं जाएगी बच्चे, जॉब नहीं जाएगी। और उस कंपनी की वजह से जो सरकार का, जो, अ, सरकार का फिगर है, पब्लिक फिगर है, इमेज है, वो आपकी क्या रहेगा, बचा का बचा रहेगा। जैसे आपने देखा होगा एक्सिस बैंक का नाम सुना है आप लोगों ने, एक्सिस बैंक सुना है अब एक्सिस बैंक का नाम? अच्छा, अब आपको नहीं सुनने को मिलता होगा, पहले सुनने को मिलता था। अब जब एक्सिस बैंक को बंद किया जा रहा था तो सरकार ने कहा कि भैया एक्सिस बैंक, बैंक को अगर बंद कर दोगे, सॉरी यस बैंक, एक्सिस नाम दे रहा हूं मैं, यस बैंक, ठीक है, तो उसको अगर बंद कर दोगे तो सीधी सी बात है वहां पे काम करने वाले एम्प्लॉय सारे के सारे क्या हो जाएंगे, बेरोजगार हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। तो सरकार ने फिर किसके पास प्रपोजल रखा, एसबीआई के पास प्रपोजल रखा कि क्या आप इस बैंक को लेना चाहेंगे, तो एसबीआई ने कहा बिल्कुल सर दे दो। तो अब एस बैंक की जो एसेट्स है, लाइबिलिटी है, एम्प्लॉय है, वो सारे के सारे अब किसके हो गए, एसबीआई के हो गए। जो जैसा चल रहा था वैसे अब चलने लगेगा कि नहीं चलने लगेगा। जो वर्कर सुबह 10 बजे निकलते थे बैंक के लिए, बस अंतर क्या होगा, वो दूसरी बिल्डिंग में नहीं जाके किसी दूसरी बिल्डिंग में जाएंगे, काम तो वही है ना, काम क्या है आपका वही रहेगा। बात क्लियर हो गई भैया। तो order of the central government, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट ये ऑर्डर भी दे सकती है कि आप अगर ये काम नहीं चला पा रहे हो तो आपका काम कोई और व्यक्ति करेगा, अगर आप ये काम नहीं कर पा रहे हो तो आपका ये काम क्या होगा, कोई और व्यक्ति करेगा, आप हट जाओ यहां से। बात क्लियर हो गई बेटा। अगला पॉइंट क्या है आपका, कहता है पेनल्टी एंड पनिशमेंट।
सर जिस कंपनी ने जिस कंपनी ने रिवोकेशन किया है, माफ करिए, जिस कंपनी पे, जिस कंपनी ने आपका डिफॉल्ट किया है, जिस कंपनी ने फ्रॉड किया है, क्या उसके ऊपर भी कोई पेनाल्टी होगी? हंड्रेड परसेंट पेनाल्टी होगी भैया। और पेनाल्टी बहुत छोटी नहीं है, थोड़ी सी है, तगड़ी पेनाल्टी है। और पेनाल्टी क्या है जरा देखना, कहता है, कहता है शुड नॉट लेस देन, शब्द क्या लिखा है, ten lakh, but which may be extent कितना, वन करोड़, यानी दस लाख रुपए से कम पेनाल्टी नहीं है, दस लाख रुपए से कम की पेनाल्टी नहीं है। जैसे आप गाड़ी चला रहे हो, हेलमेट नहीं पहने हो, तो कितने का चालान पड़ता है, पाँच सौ या एक हज़ार, मतलब चलो मान लो पाँच छः सौ ले लो, तो पाँच सौ से कम तो नहीं होता ना, मतलब पाँच सौ देना ही देना है। लेकिन पुलिस वाले का अगर दिमाग खराब हुआ, वो हेलमेट का भी काटेगा, आपके गाड़ी के लाइसेंस का भी काट सकता है, आपके गाड़ी के इंश्योरेंस का भी काट सकता है, है ना, ओवर स्पीडिंग का भी काट सकता है। तो जैसे जैसे वो बढ़ाता जाएगा अपना अपना, वैसे वैसे आपका फाइन का चार्ज भी क्या होता रहेगा, बढ़ता जाएगा कि नहीं बढ़ता जाएगा। यानी कम से कम दस लाख, और सरकार इस लाइसेंस को, इस अमाउंट को कितने रुपए तक बढ़ा सकती है, एक करोड़ तक बढ़ा सकती है। And director and every officer of the company who is in default shall be punishable the fine which shall not be less than, क्या लिखा है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपया। यानी कंपनी को तो ये देना पड़ेगा, लेकिन जो उसके ऑफिसर हैं, जो उसके क्या हैं, ऑफिसर हैं, जो उसके डायरेक्टर हैं, उनको भी पर्सनल पैसा देना पड़ेगा। कंपनी के अकाउंट से पैसा कटेगा कटेगा वो तो अलग चीज है, लेकिन पर्सनली आपको इतना रुपया देना पड़ेगा, कम से कम कितना, पच्चीस हजार रुपया, कम से कम कितना रुपया, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। और इसको बढ़ाया भी जा सकता है, इसको क्या किया जा सकता है, बढ़ाया भी जा सकता है। और वो कितने रुपए तक, कितने तक, पच्चीस लाख तक। अब सवाल ये उठता है कि सर मान लो कंपनी के पास पैसा नहीं है, तो अगर कंपनी के पास नहीं है तो ऑफिसर लोगों के पास तो होबे करेगा, उनसे वसूलेंगे, उनसे क्या करेंगे, वसूलेंगे। भाई लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेटिव बिल क्यों पढ़ाया गया आपको? इसीलिए पढ़ाया गया ना कि जो रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी है, जो रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, उसको सामने लाओ।
उससे पैसा वसूल करो। इसीलिए तो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेटिव बिल पढ़ाया गया था। बात क्लियर हो गई बेटा। आगे क्या लिखा है, provide that when it is approved that the affair of the company were conduct fraudulently, every officer shall default shall be liable for the action under the section of 447। यानी जो भी व्यक्ति रिस्पॉन्सिबल होगा इस फ्रॉड के लिए, जो भी ऑफिसर इस फ्रॉड के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, उसको, उसको क्या दिया जाएगा, पेनल्टी दी जाएगी अंडर द सेक्शन 447। बात क्लियर हो गई, उसको पनिशमेंट मिलेगी अंडर द सेक्शन 447। ठीक है बेटा, अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, आइए देख लेते हैं। देखिए क्या पॉइंट है आपका कि जो आपका सेक्शन 8 की कंपनी है वो किस लिए क्रिएट की जा रही है बेटा, promotion of the art, science, religion, charity, protection of the environment, sports. फिर कहता है requirement of the minimum share capital does, does not apply, does not apply, मतलब इसमें कोई भी मिनिमम शेयर कैपिटल का कॉन्सेप्ट नहीं होता है। इनमें कोई भी मिनिमम शेयर कैपिटल का कॉन्सेप्ट नहीं होता कि कम से कम इतना रुपया हो तो आप अपना कंपनी स्टार्ट करो, ऐसा नहीं है। आगे कहता है अच्छा जो प्रॉफिट रहेगा वो प्रॉफिट का हम क्या यूज़ करेंगे sir, promotion of the objective जिसके लिए आपने उस कंपनी को बनाया है, मतलब जो प्रॉफिट भी आएगा उस प्रॉफिट को हम उसी में फिर से क्या कर देंगे, लगा देंगे। फिर कहता है कि operate under the special licence of the central government, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट का स्पेशल लाइसेंस से आप सेक्शन 8 को क्या कर सकते हैं, चला सकते हैं। Need not issue the word of the limited और अ प्राइवेट लिमिटेड, अपने नाम के पीछे आपको लिमिटेड और प्राइवेट लिमिटेड शब्द लगाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप जैसे यहाँ पे लिखा भी है, कहता है क्लब, चैम्बर ऑफ commerce. अच्छा, क्या क्लब के पीछे लिखा है limited, private limited? Chamber of commerce के पीछे शब्द लिखा है लिमिटेड और अनलिमिटेड? नहीं लिखा है। अच्छा सर, ये चैम्बर ऑफ commerce क्या होता है? देखिए चैम्बर ऑफ commerce का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए एक व्यापारी, एक व्याप-, अच्छा वो मूवी देखी आप लोगों ने पुष्पा? हाँ देखो सबने देखी होगी, झुकेगा नहीं है। तो वहां पे आप लोगों ने एक शब्द सुना होगा, आ, वो शब्द क्या था आपका, वो जो गुंडा था, क्या नाम है उसका, गुन्ना रेड्डी, गुन्ना रेड्डी। वो माल किसको सप्लाई करता था? किसी नेता को।
अरे यार नाम नहीं याद आ रहा है, सिंडिकेट, सिंडिकेट नाम सुना है, सिंडिकेट। ये कहानी क्या है सर? सिंडिकेट जैसे क्या होता है कि मान लीजिए ये गुजरात का सिंडिकेट है, ये यूपी का सिंडिकेट है, ये दिल्ली का सिंडिकेट है। ये सिंडिकेट होता क्या है? सिंडिकेट का मतलब क्या होता है कि इसमें जो आपके गुजरात के कर्मचारी, जो अपने गुजरात के व्यापारी लोग होते हैं, उनकी प्रोटेक्शन के लिए ये सिंडिकेट बनाया जाता है। उनकी प्रोटेक्ट, जैसे यूनियन आप समझो, क्या समझो आप, यूनियन समझो आप। भाई मार्केट में गुड्स और गुड्स की डिमांड और गुड्स की सप्लाई को मेंटेन करने की जिम्मेदारी किसकी होती है? ये सिंडिकेट की होती है। अगर सिंडिकेट ये कह दे कि दो दिन ये सामान होल्ड कर लीजिए, तो अगर दो दिन सामान होल्ड कर लिया गया तो ऑटोमेटिक उसका रेट बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? आपको याद हो अगर कोविड का जो टाइम था तो दालों का रेट एकाएक बहुत बढ़ गया था, चावल का भी रेट एकाएक बढ़ गया था, गेहूं का रेट बढ़ गया था, बढ़ गया था कि नहीं? यानी खाने पीने की चीज़ों की दाम बहुत बढ़ गए थे। तो सरकार ने मजबूरी में एक रेट लिस्ट इशू कर दिया कि इससे ज़्यादा का सामान, इससे ज़्यादा रुपए का सामान आप नहीं बेचेंगे। सरकार ने क्या किया, जानबूझ के इसको इशू करना पड़ा, मजबूरी में उसको इशू करना पड़ा, जानबूझ के नहीं, मजबूरी में उसको इशू करना पड़ा। कारण, क्योंकि व्यापारी सामान को सस्ते में बेचना पसंद करते हैं या महंगे में बेचना पसंद करते हैं? महंगे में ना। यहाँ जितने भी व्यापारी वर्ग के लड़के हैं उनको पता होगा कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। सही है ना? सही है, सही है सर। खैर उनका भी धर्म है भैया पैसा कमाना, वो अपने धर्म को फॉलो कर रहे हैं, कर्म को फॉलो कर रहे हैं। चलिए आओ देखो, तो सिंडिकेट कहानी क्या होती है। जैसे मैंने यहाँ पे कहा कि ये जो गुजरात का सिंडिकेट है ये गुजरात के व्यापारी लोगों को क्या प्रदान करेगा, सुरक्षा प्रदान करेगा। ठीक उसी प्रकार यूपी का जो सिंडिकेट है ये यूपी के व्यापारियों को सुरक्षा प्रदान करेगा। ठीक है, और जब हम इन सब को ऐसे ऐसे करके जोड़ देंगे ना, तो इन सब को हम मतलब collection of syndicate is called the group of chamber of the commerce. क्या कहेंगे हम इसको? चैम्बर ऑफ द commerce. यानी अलग अलग सारे, मतलब एक ही स्टेट के अगर हम व्यापारियों को जोड़ें तो उसे हम क्या कहेंगे, सिंडिकेट कहेंगे। लेकिन अगर हम कलेक्शन ऑफ सिंडिकेट की बात करें तो उसे हम क्या कहेंगे, आपका चैम्बर ऑफ commerce का नाम देंगे। इसका नाम देंगे भैया चैम्बर ऑफ commerce का नाम देंगे। ठीक है, लाइसेंस आपका रिवोक किया जा सकता है। लाइसेंस आपका क्या किया जा सकता है, रिवोक किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें अभी अभी आप लोगों को बताई गई हैं। ठीक।
हाँ, एक चीज आपको पढ़नी है कि लाइसेंस क्या लिखा है, can call its general meeting by giving its a 14 days notice instead of the 21 days. पहले आपको 21 दिन का नोटिस दिया जाता था, लेकिन अब आपको कितने दिन का नोटिस देना है, 14 दिन का नोटिस दिया जाएगा फॉर द जनरल मीटिंग। कहता है requirement of the minimum number of the director, independent director ETC does not apply. अगर आपको याद हो तो प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी में आपने क्या पढ़ा था, minimum number of the director, minimum number of the director and maximum number of the director, दोनों कंपनी में आपने पढ़ा था, हाँ या ना, पढ़ा था ना। तो यहाँ पे ऐसा कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। नो नीड, अ, कहता है need not constitute the nomination and remuneration committee and share holder relationship committee, इसकी भी कोई आपको ज़रूरत नहीं है। अब partnership firm can be a member of the section 8 company, यानी जो पार्टनरशिप कंपनी है वो सेक्शन 8 कंपनी की भी क्या बन सकती है, मेंबर बन सकती है। जैसे मान लीजिए ए बी सी एक पार्टनरशिप फर्म है, ये एक सेक्शन 8 वाली कंपनी है, तो ये इस कंपनी की भी क्या बन सकती है, मेंबर बन सकती है। क्या बन सकती है आपकी, मेंबर बन सकती है। बात क्लियर हो गई बेटा। तो ये था आपका सेक्शन 8 कंपनी से लेकर सारा का सारा पॉइंट। एक बार फिर से देख लेते हैं कि सेक्शन 8 वाले में हम लोगों ने क्या पढ़ा। हमने सबसे पहले ये पढ़ा कि सेक्शन 8 कंपनी में क्या किया जाता है। फिर आपने पढ़ा कि सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या पावर है। सेंट्रल गवर्नमेंट के बाद आपने पढ़ा कि अगर लाइसेंस को रिवोक किया जाएगा तो उसमें क्या-क्या कंडीशन है। रिवोक होने के साथ-साथ अगर कोई पेनाल्टी है तो उस पेनाल्टी को भी हमें कैसे देना है या कितने रुपए की मिनिमम पेनाल्टी या मैक्सिमम पेनाल्टी है, वो आप लोगों ने सेक्शन 8 में क्या कर लिया है, पढ़ लिया है। बात क्लियर हो गई बेटा। अब हमारे सामने दो कंपनियों के बारे में और डिस्कशन करना है, दो क्या तीन कंपनियों के बारे में डिस्कशन करना है। एक है आपकी डोरमेंट कंपनी, एक है आपकी निधि कंपनी और एक है आपकी क्या, पब्लिक फाइनेंस कंपनी। ठीक है, तो ये हम अब अगली क्लास में करेंगे, कवर करेंगे, तब जाके ये आपका यूनिट यहाँ पे क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। बात क्लियर हो गई। तो आज की क्लास कैसी लगी इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताइए, और साथ ही साथ अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे इसी नंबर पे हमें कॉल या मैसेज कर सकते हैं। ख्याल रखिए आप सभी अपना। जय भोलेनाथ।